अस्सलाम स्टूडेंट्स, this is Ibrahim और आज आगाज़ करते हैं Directors के सेक्शन का। देखें, पिछली क्लासेस में जो हमने Directors के सेक्शन पढ़े उसमें हमने ये पढ़ा कि जी जो पहला डायरेक्टर होगा वो कैसे अपॉइंट होगा, इलेक्ट नहीं होगा, अपॉइंट होगा। जो कंपनी बनाएंगे वही अपने लोगों में से कुछ Directors को मुंतखब कर देंगे। उसके बाद चूँकि सब्सिक्वेंट Directors जो होंगे उसका हमने सेक्शन 159 पढ़ा और पूरा प्रोसीजर पढ़ा कि सब्सिक्वेंट Directors किस तरीके से इलेक्ट होते हैं, अपॉइंट नहीं होते, इलेक्ट होते हैं, ठीक है। तो उसका हमने एक पूरा प्रोसेस पढ़ा कि 35 दिन पहले बोर्ड का एक नंबर फिक्स होगा, नंबर ऑफ Directors फिक्स किए जाएंगे, फिर मीटिंग कॉल की जाएगी, मीटिंग के लिए नोटिस दिया जाएगा, फिर जो मेंबर्स हैं कंटेस्ट करना चाहते हैं वो अपनी इंटेंशन जाहिर करेंगे, फिर उनके सर्कुलेशन सारे मेंबर्स को होंगी और फिर मीटिंग वाले दिन इलेक्शन होंगी। ये इलेक्टेड Directors हैं। अच्छा, जब हमने इलेक्टेड Directors का सेक्शन, तो अब तक हमने इसका मतलब है फर्स्ट डायरेक्टर पढ़ लिया और सब्सिक्वेंट Directors पढ़ लिया। आज की क्लास में हम इंशाल्लाह ये पढ़ेंगे कि जी क्या इलेक्शन के बाद भी अगर Directors की इलेक्शन हो गई है, तो हमने एक सेक्शन पढ़ा था कि जी जो डायरेक्टर का जो टेन्योर होगा वो 3 साल का होगा। सही, law में ये लिखा हुआ था कि जो डायरेक्टर का टेन्योर होगा वो 3 साल का होगा। इलेक्शन, पहला डायरेक्टर फर्स्ट एजीएम तक, उसके बाद जितने भी Directors इलेक्ट होंगे वो अगले 3 साल तक आ, उनका टेन्योर होगा, ठीक है। अच्छा, क्या ये टेन्योर एंड हो सकता है? क्या फ्रेश इलेक्शन हो सकता है? आए इसके ऊपर हम एक सेक्शन पढ़ते हैं जिसका नाम है सेक्शन 160। Section 162 fresh election of Directors। ये क्या चीज़ है? आप ये एज्यूम करें 2022 में एक एजीएम हुई और एजीएम में Directors इलेक्ट हो गए, तो इसका मतलब है 2025 तक जो एजीएम होगी या 2025 की जो एजीएम होगी उस वक्त तक ये Directors अपॉइंट रहेंगे, उनका टेन्योर ये है। लेकिन क्या इस दौरान एक फ्रेश इलेक्शन हो सकता है? आईनी हक मेंबर्स को ये देता है कि यस, आपके पास ये राइट है कि आप फ्रेश इलेक्शन करवा सकें। वो है क्या चीज़? Law को पढ़ते हैं और law कितना खूबसूरत है और कितनी ज़बरदस्त इस एक लाइन के अंदर लिंकिंग आ रही है, उसको थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करिएगा। देखें, law में लिखा हुआ है notwithstanding anything contained in this act a member. सही है, ये कितना खूबसूरत लाइन है कि notwithstanding anything contained in this act, क्योंकि एक्ट में क्या लिखा हुआ है? एक्ट में ये लिखा हुआ है कि जी जो डायरेक्टर का टेन्योर होगा वो 3 साल होगा। सही, जो मैंने आपको एग्जांपल दी, 2022 में एजीएम हुई, अगली एजीएम Directors के इलेक्शन के लिए, अगली मीटिंग्स डायरेक्टर के इलेक्शन के लिए 2025 में होगी। सही, 3 साल तक उसका टेन्योर है, but notwithstanding anything contained in this act. सही है, यहाँ पे जो लिखा हुआ है 3 साल का टेन्योर, इसकी कोई हैसियत नहीं है। अ मेंबर, और कितना खूबसूरत वर्ड लिखा हुआ है अ मेंबर, क्यों? बिकॉज सेक्शन 153 कहता है कि मेंबर ही एलिजिबल है डायरेक्टर बनने के लिए, तो वर्ड यूज हो रहा है हमारे पास मेंबर का। A member having acquired after the election of Directors the requisite shareholding to get him elected as a director on the board of a company. अगर उसके पास ये requisite shareholding आ गई, what is requisite shareholding, नीचे हम थोड़ा सा उसको डिस्कस करते हैं। लेकिन अगर उसके पास वो कहता है कि मेरे पास ये रिक्वायर्ड शेयर होल्डिंग है कि मैं अपना डायरेक्टर मुंतखब कर सकता हूं या मैं खुद एज अ कंपनी का डायरेक्टर बन सकता हूं, मेरे पास इतने सफिशिएंट नंबर ऑफ शेयर्स हैं कि आप आज इलेक्शन कराएं मैं तो लाजमी जीतूंगा, तो यहां पे बोर्ड को और कंपनी से कहा जाता है May require the company to hold the fresh election of directors in accordance with the procedures laid down in section 159। तो यहाँ पे सेक्शन 159 के तहत वापस से इलेक्शन होंगे। पिछला इलेक्शन 2022 में हुआ था और हम सारे बैठ के ये सोच रहे थे कि अगला इलेक्शन 2025 में होगा Directors का, बिकॉज इनका टेन्योर 3 साल का है। यहाँ पे law आपसे कहता है notwithstanding anything contained in this act. तो इसका मतलब है 2023 में या 24 में फ्रेश इलेक्शन एक मेंबर कॉल कर सकता है अगर उसके पास रिक्विजिट शेयर होल्डिंग है। What is requisite share holding और क्या मजीद कानून है, आए पढ़ते हैं। Provided that the number of director fixed in the preceding election shall not be decreased. 2022 में जब आपने इलेक्शन करवाई और आपने कहा कि लेट से 7 डायरेक्टर हमने फिक्स करे हैं, आप इस नंबर को चेंज नहीं कर सकते, बिकॉज अगर इस नंबर को चेंज नहीं, इस नंबर को आप डिक्रीज नहीं कर सकते। अगर इस नंबर को आप डिक्रीज कर देंगे तो वो बंदा जो मेंबर ये सोच रहा था कि मेरे पास रिक्विजिट शेयर होल्डिंग है, उसके पास फिर रिक्विजिट शेयर होल्डिंग नहीं रहेगी और जो उसका आईनी हक था आ, बोर्ड में बैठने का, वो हक आप उससे छीन रहे हैं। तो यहाँ पे law कंपनी से कहता है कि जो आपने नंबर ऑफ डायरेक्टर फिक्स कर दिए हैं इसको आप डिक्रीज नहीं कर सकते, इंक्रीज कर सकते नहीं कर सकते, ये एक इंटरप्रिटेशन है, नीचे उसके एक्सेप्शन देख लेते हैं। अच्छा, further provided further that a listed company for the purpose of fresh election of director under this section shall follow such procedures as may be specified by the commission. तो कंपनी के जनरल प्रोविजन एंड रेगुलेशन में कुछ लिस्टेड कंपनी के लिए आपको मजीद चीजें बता दी गई हैं। सबसेक्शन 2 अगर हम देखें सेक्शन 162 का, तो board shall upon the receipt of the requisition under subsection 1 as soon as practicable but not later than 30 days from the receipt of such requisition proceed to hold the fresh election of director. जहां बोर्ड के पास ये लेटर आ जाएगा मेंबर की तरफ से कि भाई फ्रेश इलेक्शन कराए, बोर्ड ने 30 दिन के अंदर फ्रेश इलेक्शन करवाने हैं। फ्रेश इलेक्शन का तरीकेकार क्या होगा प्यारे बच्चों? सेक्शन 159 जो हमने पढ़ा था, procedure for the election of director, मतलब बोर्ड को अब 30 दिन के अंदर अंदर ही सबसे पहले नंबर फिक्स करने पड़ेंगे। नंबर डिक्रीज नहीं कर सकता, क्या इंक्रीज कर सकता है, थोड़ी देर में देख लेते हैं। उसके बाद मीटिंग कॉल करनी पड़ेगी, मीटिंग के लिए 21 दिन पहले नोटिस देना पड़ेगा और फिर उसके बाद मजीद अगर कोई कंटेस्ट करना चाहता है उसके नोटिस कंपनी के पास आएंगे और कंपनी नोटिस सर्कुलेट करेगी बाकी मेंबर्स को और फिर मीटिंग होगी। डेट से अगर 1 जनवरी को रिक्वेजिशन रिसीट हुई है, 1 जनवरी को रिक्वेजिशन रिसीट हुई है, तो 30 जनवरी तक आपने मीटिंग हर हाल में कॉल करनी है। यहाँ पे एक छोटी सी इनकंसिस्टेंसी है। सेक्शन 159 कहता था मीटिंग से 35 दिन पहले Directors का नंबर फिक्स करना है, यहाँ पे वो कहता है नहीं 30 दिन के अंदर मीटिंग करनी है। तो इसका मतलब जहाँ आपके पास रिक्वेजिशन आ जाएगी आपने फ़ौरन से बोर्ड मीटिंग बुलानी है, नंबर ऑफ डायरेक्टर फिक्स करने हैं और जो मीटिंग की डेट आप डिसाइड करेंगे वो 30 दिन के अंदर होनी चाहिए और इससे 21 दिन पहले आपको नोटिस देना होगा।
अच्छा, एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देख लेते हैं इसकी। Feroz one triple eight mills limited, यहाँ पे अगर आप देखें pursuant to a requisition from a share holder under section 162 of the Companies Act, जो कि हम पढ़ रहे हैं, for holding of fresh election of the directors of Feroz one triple eight mills limited. तो यहाँ पे अगर आप देखें तो एक मेंबर ने फिरोज मिल्स के ऊपर ये रिक्विजिशन दी कि जी मेरे पास रिक्विजिट शेयर होल्डिंग है, मेरे पास इतने शेयर्स हैं कि मैं आपके बोर्ड में जगह बना सकता हूँ, आप इलेक्शन कॉल करें मैं जीत सकता हूँ। तो उसने यहाँ पे एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी हमने डिस्कस कर ली। <coughs> अब ये है क्या? ये बड़ा सिंपल सा कॉमन सेंस है। What is requisite share holding? Holding such number of shares for which a member will be satisfied that he or she will win the election by casting vote in his or on her behalf. तो उसके पास इतने, अच्छा रिक्विजिट शेयर होल्डिंग को कंपनीज एक्ट ने इतना एक्सप्लेन नहीं करा, प्रैक्टिकली थोड़ा सा देखते हैं होता क्या है। आपने न्यूमरेटर में 100 को रखना है, सुनिएगा मेरी बात को, आपने न्यूमरेटर में 100 को रखना है और उसको डिवाइड कर देना है जो नंबर ऑफ Directors फिक्स हुए हैं, ठीक है, जो नंबर ऑफ Director फिक्स हुए हैं, लेट से 10 फिक्स हुए थे, तो 100 को अगर मैं 10 से डिवाइड करूं तो मेरे पास आंसर आता है 10, सही है। इसका मतलब है अगर एक कंपनी के 10% शेयर्स बीइंग अ मेंबर मेरे पास मौजूद हैं, मेरे पास मौजूद हैं, तो इसका मतलब है कि मैं फ्रेश इलेक्शन की कॉल दे सकता हूं, बिकॉज 100 में से 10 शेयर्स मेरे पास हैं और 10 डायरेक्टर इलेक्ट होने हैं, तो 10 शेयर तो मैं अपने आप को दूं, दूंगा ही दूंगा। आप कोई भी सीक्वेंस बना लें, मिस्टर ए को इतने पड़े, मिस्टर बी को इतने पड़े, मिस्टर सी को इतने पड़े, मैं अपने आप को 10 शेयर्स दूंगा और उसके बेसिस पे मैं आराम से इलेक्ट हो सकता हूं। ये कहलाता है रिक्विजिट शेयर होल्डिंग। तो इसका फॉर्मूला बड़ा आसान है, न्यूमरेटर पे आप 100 को रखें और डिवाइड कर दें नंबर ऑफ Director जो आपने फिक्स, जो नंबर ऑफ Director फिक्स हुए थे, ठीक है, जो लास्ट इलेक्शन में फिक्स हुए थे, उससे आप डिवाइड करें, जो परसेंटेज आती है आप चेक करें कंपनी के टोटल नंबर ऑफ शेयर्स के क्या उतने परसेंट शेयर्स मेरे पास मौजूद हैं। If the answer is yes, तो इसका मतलब है कि जी आप बड़े आराम से इलेक्ट हो सकते हैं। आप चाहें तो ये वर्किंग घर पे भी बैठ के कर सकते हैं, बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है। अच्छा जी, इसको डिटरमाइन कैसे करना है? इसको डिटरमाइन ऐसे करते हैं, IQ School of Finance Limited is a public unlisted company with a paid up share capital of 300 million divided into 30 million ordinary shares. 9 number of directors were fixed for the term. Following directors were elected in the IQSF general meeting held on 10 November 2022. Mister J, अगर आप ऊपर देखें मिस्टर जे इलेक्ट नहीं हुआ, ठीक है। Mister J, an existing share holder of IQSF, purchase the additional shares in IQSF on 10 जनवरी 2023। इलेक्शन 10 नवंबर 2022 को हुई, उसके बाद उसने मजीद शेयर्स होल्ड करे और 10 जनवरी 2023 को उसके पास जो शेयर होल्डिंग की परसेंटेज है वो 12% है, सही है। वो कितने परसेंट है? वो 12% है। इसका मतलब कंपनी के टोटल नंबर ऑफ शेयर्स का 12% वो होल्ड करता है। क्या ये 12% रिक्विजिट शेयर होल्डिंग है? कोई मुश्किल नहीं है, आपने न्यूमरेटर पे 100 रखना है, उसको डिवाइड कर देना है नंबर ऑफ Director जो कि फिक्स किए गए हैं, which is 9, which is 9, और जहां आपने उसको फिक्स करा, जहां आपने उसको फिक्स किया, विच इज़ नाइन. जहां आपने इसको फिक्स किया तो आप हंड्रेड को डिवाइड करें नाइन से, जहां आप हंड्रेड को डिवाइड करेंगे नाइन से तो आपके पास आंसर आएगा इलेवन पॉइंट कुछ परसेंटेज। इसके पास होल्डिंग कितनी है? इसके पास जो होल्डिंग मौजूद है वो होल्डिंग है बारह परसेंट। इसका मतलब है yes he has the requisite share holding. अगर अगली इलेक्शन होगी और उसमें नौ डायरेक्टर डिक्रीज नहीं कर सकते, अब आप समझिएगा, अब आप लॉजिक समझिएगा, अगर आपने डिक्रीज कर दिया, फॉर एग्जांपल बोर्ड कहते हैं अच्छा तुम आना चाहते हो, ठीक है, मेरे पास राइट है कि मैं नंबर ऑफ डायरेक्टर फिक्स करता हूं, मैं नौ से पांच कर देता हूं, मैं नौ से पांच कर देता हूं। तब जब आप हंड्रेड को डिवाइड करेंगे फाइव से तो रिक्विजिट शेयर होल्डिंग तो ट्वेंटी परसेंट आ जाएगी। अब वो बेचारा नहीं बैठ सकता, तो यहाँ law ने उसको मना करा है डायरेक्टर को कि आप नंबर ऑफ डायरेक्टर को डिक्रीज नहीं कर सकते, हाँ इंक्रीज कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं उसकी भी लॉजिक मैं आपको थोड़ी देर में एक्सप्लेन करता हूँ। तो यहाँ पे उसके पास चूंकि बारह परसेंट है, रिक्विजिट शेयर होल्डिंग आपकी इलेवन पॉइंट वन वन परसेंट आ रही है। Yes mister J can ask the company to hold the fresh election of directors, ये हमारे पास है। अच्छा, अगर हम देखें formula for requisite share holding का, तो हमारे पास number of directors case भी अगर मैं देखूं तो number of director existing nine है हमारे पास, तो इसके पास रिक्विजिट शेयर होल्डिंग बनती है इलेवन पॉइंट वन वन परसेंट, सही है। खुदा ना खास्ता अगर board of director number of elected director को डिक्रीज कर दे, बोर्ड कहता है ठीक है मैं इलेक्शन करवा रहा हूँ लेकिन मैं नंबर ऑफ डायरेक्टर को डिक्रीज कर देता हूँ, कितने कर देता हूँ, एट कर देता हूँ, तो मेरी रिक्विजिट शेयर होल्डिंग आ जाएगी साढ़े बारह परसेंट। मिस्टर जे के पास होल्डिंग बारह परसेंट है, इसका मतलब है वो डायरेक्टर अपने आप को अपॉइंट या इलेक्ट नहीं करवा सकेगा, तभी law ने यहाँ पे मना करा हुआ है। इन केस अगर आप इंक्रीज करते हैं, केस सी, आपने कहा कि ठीक है हम इलेक्शन करवाते हैं लेकिन दस डायरेक्टर सही, नौ डायरेक्टर नहीं दस डायरेक्टर, तो रिक्विजिट शेयर होल्डिंग दस परसेंट की आ गई और इसके पास तो ऑलरेडी बारह परसेंट है, तो ये तो इसके लिए ज्यादा फेवरेबल सिनेरियो हो जाएगा। तभी law ने बड़ा स्पेसिफिक लिखा हुआ है डिक्रीज नहीं कर सकते, तो इसका मतलब है आप इंक्रीज लाजमी कर सकते हैं प्यारे बच्चों, सही है। तो ये हमारी आज की क्लास थी, इसके बाद हम इंशाल्लाह एक और लॉजिकल डिस्कशन में इसके ऊपर देखेंगे। अपना बेहद ख्याल रखिएगा, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।